ओला स्कूटर लेने का मतलब पैसे और टाइम की बर्बादी और don't buy Ola scooter. Hello दगड़ियों, good morning, welcome back to our new blog Naveen Pahadi vlogs. तो अभी आप देख पा रहे होंगे ना भाई, मेरे शकल पे ना बारह बजे हुए हैं, गुस्सा आ रहा बहुत ज्यादा।
तुमसे ज्यादा तो मेरे को आ रहा सच में।
और गाइस गुस्से आने का रीजन ये कि आपने पिछला ब्लॉग देखा होगा कि हमारा जो ओला स्कूटर हमने लिया था भाई, उसमें ना सात से आठ महीने में इतनी दिक्कतें आने लग गई ना कि क्या ही बताऊं।
मतलब इन्होंने ना मतलब अपनी मार्केटिंग खराब कर दी। मैं तो सोच रही पता नहीं वो लोग कौन है जो ये स्कूटी खरीद रहे हैं।
नहीं, लोगों ने बोला भी था हमें मोनी उस टाइम पे कि स्कूटी मत लो, बहुत दिक्कत करेगी।
पर हमें ऐसे लगा कि चलो छोटी मोटी दिक्कत आएगी तो आएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा ना।
और और सबसे बड़ी बात कि हम हम सोच रहे थे कि यार ओला इंडिया का नंबर वन स्कूटर है सेल में, तो भाई इतना नंबर वन कैसे बन गया, इतने ज्यादा स्कूटर क्यों बिक रहे, कुछ तो बात होगी ना।
सही बात है,
तो हमने किसी की नहीं सुनी। तो बात कुछ इसी गाइस कि अभी मैं जा रहा हूँ ऋषिकेश, ऋषिकेश से हरिद्वार, जो इनका ओला एक्सपीरियंस सेंटर है वहां पर जा रहा हूँ। और भाई वहां पर ना दिखाऊंगा स्कूटर को, because मैंने उनको बोला भी था कॉल करके कि भैया दिक्कत आ रही है, लड़का घर पे भेज दो। उन्होंने कहा था ऐप से अपॉइंटमेंट बुक कर लो, मैंने वो भी ट्राई करा, बट इनकी एप्लीकेशन में बहुत सारे एरर है, बहुत दिक्कतें हैं। तो अभी मुझे लगता है कि यहाँ से हमारे श्यामपुर ऋषिकेश से हरिद्वार जाने में मुश्किल से बीस से पच्चीस मिनट लगता है गाइस।
तुम्हें तीन घंटा लग जाएगा।
अगर ट्रैफिक ना हो तो दो से तीन घंटा मुझे लगता है जाएगा, because scooter में बहुत दिक्कत आ रही है, है ना। तो
हर सौ सौ मीटर पे गाड़ी रुक, स्कूटी रुक जा रही है।
कभी सौ मीटर, कभी पाँच सौ मीटर, कभी एक किलोमीटर में भी दिक्कत आ रही है।
पर आज तुम उसे ढंग से बता, उन लोगों को ढंग से बता के आना कि आपकी क्या गलती है, जो भी बात है, बिल्कुल गुस्से में।
चलो चलो फिर मैं जाता हूँ, है ना।
हाँ चलो ठीक है। और स्कूटी की दिखाओ कंडीशन क्या हो रही है अभी।
हाँ यार बड़ा दिक्कत है भाई। सो गाइज अभी आप देख लो कि मैंने अभी ओला स्कूटर पे ना बिल्कुल एक स्टिकर लगा रखा है और बाकायदा लिखा हुआ है लोगों को अवेयर करने के लिए कि ओला स्कूटर लेने का मतलब पैसे और टाइम की बर्बादी और don't buy Ola scooter. Guys जब इंसान बहुत मेहनत से यार पैसे इकट्ठे करता है और अपनी मेहनत की कमाई से आप जो है इस तरीके से स्कूटी खरीदता है और भाई उसके बाद ये प्रॉब्लम आए ना और इनकी सर्विस इतनी जब ख़राब मिले आपको तो भाई दुख तो लगता ही है ना। और मैंने हालांकि इनके शोरूम पर भी मैंने आठ से दस बार कॉल करी है, इनका गोलमोल जवाब आता है जो उनके एम्प्लॉयज़ हैं। और एप्लीकेशन को तो क्या ही कहना, ओला स्कूटर ऐप जो है भाई उसमें इतने सारे बग्स हैं कि क्या ही बताऊं। बाकायदा मैंने प्रूफ रखा हुआ अपने पास ताकि कल के दिन ये बोल ना पाए मुझे कि भाई आप झूठ बोल रहे हो। तो मैंने रिकॉर्डिंग करके रखी अपनी स्क्रीन की और अभी मैं लेके जा रहा हूँ भाई इसको हरिद्वार शोरूम पर। और भाई अभी ना उनको बता बताऊँगा बाकायदा कि भाई ये देख लो। और अभी मैं रिकॉर्डिंग बंद नहीं करता हूँ और अभी मैं ना स्कूटी पे पिन डाल देता हूँ पहले। और मैं इसलिए मैंने कैमरा दूसरी साइड रखा है because pin एक प्राइवेसी होती है। और ये गाइज मैंने पिन डाल दिया है और अभी मैं ले चलता हूँ उसको। अभी मैं आपको दिखाता हूँ बाकायदा स्टैंड निकाल दिया मैंने और ये कर लिया भाई मैंने स्टार्ट। और देखते हैं ये का ये देखो
Scooter issue. Changed to park mode.
अभी देखो गाइज, अभी ये सौ मीटर भी नहीं चला, ठीक है। और अभी देखो कि इसमें एरर आ चुका है, ये देखो। और अभी देखो आप कितना चला है, ये मुश्किल से सौ मीटर भी नहीं चला है। और उससे पहले ये रीसेट करने का आ चुका है। अब मुझे लग रहा भाई कि यहाँ से हरिद्वार जाने में ना मेरे को तीन से चार घंटा लग जाए, बहुत दिक्कत हो रही है। और मैंने बोला भी था इनको कि भाई आप लड़का भेज दो घर पे, बट लड़का भी नहीं भेजा इन्होंने। मैंने बाकायदा बोला भी था कि भाई पैसा मैं पे कर दूंगा, उसका कोई दिक्कत नहीं है, बट इतनी ख़राब सर्विस है। अब देखो गाइज रीस्टार्ट करने में अभी दो से तीन मिनट जाएगा। और भाई बड़ा यार बड़ा ख़राब लग रहा है इस स्कूटी को लेकर। तो यार दोबारा से मैंने स्कूटर को अनलॉक कर लिया है और अभी देखते हैं क्या ये दोबारा से प्रॉब्लम करेगा। और इनको समझ में आनी ज़रूरी है। ये देखो गाइज, देख रहे हो, अभी मुश्किल से मैंने इसको बीस मीटर भी नहीं चलाया है और स्कूटर इशू दोबारा आ गया।
Scooter issue. Changed to park mode.
देखो भाई मैं क्या करूँ उस स्कूटर का, मेरे को लगता है भाई ऐसे स्कूटर पे ना आग लगा देनी चाहिए, बट गाइज मैं लगा नहीं सकता बिकॉज बहुत मेहनत से पैसा आता है यार। हालांकि मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ गाइज ताकि आप सब लोग ना इस वीडियो को जितना हो सके आप लोग शेयर करना, बिकॉज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ओला स्कूटर जिन लोगों ने खरीदा है या जो प्लान कर रहे हैं खरीदने का, या जिनके रिश्तेदार या दोस्त यार खरीदने का प्लान कर रहे हैं, वो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। आपसे हमें सपोर्ट की उम्मीद है। शेयर करने में गाइज कम से कम किसी के पैसे बच जाएंगे। और कोई ख़राब प्रोडक्ट लेने से पहले ना भाई उनके अगर पैसे बच जाते तो बहुत अच्छा लगता है कि चलो यार किसी को अच्छी चीज़ हम एडवाइस कर रहे हैं। तो मेरा एक्सपीरियंस तो बहुत ख़राब है, बाकी मैं किसी और का नहीं कह सकता। तो फिलहाल तो भाई <laughs> बीस मीटर में देखो वहाँ से यहाँ तक मैं लेके आया था इसको, और अभी ये बोल गया। तो चलो अभी इसका ना इसको हम कर लेते हैं पहले रीस्टार्ट, और फिर दोबारा भाई देखते हैं हम हरिद्वार कितने बजे तक पहुँच पाते हैं। सो गाइज अभी मैं आ चुका हूँ मेन रोड पे, और कई लोग बोलते हैं भाई ओला वाला कि आप ना इसको सही सड़क पे चलाओ, यानी कि सड़क बढ़िया होनी चाहिए। तो भाई मैं प्लेन सरफेस पे लेके आ गया उसको, और मैं अभी करता हूँ उसको चालू। तुम्हारा वीडियो बनाना, ये लो तुम्हारा बन गया, ठीक है। <laughs> तो अभी गाइज बिल्कुल मैं सड़क बहुत बढ़िया है, और देखते हैं कहाँ तक ये जाता है, कहाँ पे ये धोखा देगा वापस।
Scooter issue.
सो गाइज अभी आप देखो भाई स्कूटर ने ना दोबारा धोखा दे दिया है, और कितने मीटर चला है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख लो आप, कि मुश्किल से 0.4 किलोमीटर चलाई है, यानी कि आधा किलोमीटर नहीं चला बल्कि 400 मीटर चला है, और 400 मीटर में ही बोल पड़ा है। अब दोबारा से रीस्टार्ट करना पड़ेगा। और गाइज ओला वाले ये ना बोले कि भाई रोड अच्छी नहीं है, रोड बिल्कुल एकदम बढ़िया रोड है, ठीक है। यार गाइज अभी ना मैं मरते मरते भाई बच गया, बिकॉज अभी आप देखो भाई Highway पे हूँ मैं अभी, और ये हूँ अभी रायवाला पे, और भाई पीछे से आ रहे थे इस तरीके से गाड़ियाँ बहुत सारी, और मेरी स्कूटी ना सडनली बिल्कुल भाई जब ये यहाँ पर जो है, यहाँ पर स्कूटर इशू आता है तो इसका एक्सेलेरेटर काम करना बंद कर देता है। और मैं था भाई इतने बड़े Highway पे, और भाई शुक्र करो कि पीछे से बंदे ने गाड़ी स्लो कर दी, वरना आज मेरा काम तमाम हो गया था। बिकॉज स्कूटर ना एक्सेलेरेटर काम ही नहीं करेगा तो इसकी स्पीड स्लो हो जाती है। फिर मैं इसको धक्का मार के साइड लेके आया, और आप देखो 0.8 किलोमीटर यानी कि 800 मीटर ये चला है, और यहाँ पर दोबारा से रीसेट का ऑप्शन आ चुका है। तो भाई आज भगवान का शुक्र है कि आज मैं बच गया भाई। सो गाइस फाइनली मैंने डिसाइड करा है कि भाई मैं ना इस स्कूटर को 20 से 30 किलोमीटर से ऊपर नहीं लेके जाऊंगा, बिकॉज अभी क्या हो रहा है ना, अगर मैं Highway पे चलाता हूँ उस साइड तो भाई accident होने का खतरा भी है। तो अभी जो आपको वाइट लाइन दिख रही है इससे बाहर ही मैं चलाऊंगा, बिकॉज यहाँ पर ना गाड़ियाँ हमेशा वाइट लाइन के अंदर ही चलती है। तो मैं बिल्कुल आराम आराम से स्कूटी को लेके जाऊँगा, अदरवाइज़ भाई कहीं accident हो जाए तो लेने के देने पड़ जाएंगे, और जान है तो जहान है, है ना। तो अब यार गाइस हम फाइनली आ चुके हैं ओला के एक्सपीरियंस सेंटर हरिद्वार में। और अभी आप देखो सबसे कमाल की बात यह है कि मेरे घर से यहाँ तक आने में लगता भाई इकतीस मिनट का टाइम और 21 किलोमीटर का यहाँ पर डिस्टेंस है। बट यहाँ पर गाइस मुझे पूरा डेढ़ घंटा लग चुका है। और अभी मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको कि अभी एक प्रॉब्लम और भी है यहाँ पे। अभी स्टिकर तो मैंने लगाए रखा है, और एक प्रॉब्लम ये है कि ये जो है ना ये भी लूज़ होने लगा है देखो। तो चलो यार अभी चलते हैं अंदर और देखते हैं भाई बात करके क्या बोलते हैं इसके बारे में। सो गाइस स्कूटर मैंने सबमिट कर दिया इनको, और जो भाई हैं मैकेनिक में उन्होंने ट्रायल ले लिया इसका, और अभी कह रहे हैं इसकी एक वायर चेंज होनी होती है, तो अभी वो अंदर लेके जा रहे हैं। सो गाइस दो घंटा वेट करने के बाद भाई अभी इन्होंने इसके अंदर वायर डाल दी है, और बाकी भाई अभी चलते हैं वापस घर पे। और मैंने उनको बोला था भाई स्टिकर हटाना मत अभी, अगर प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी तो मैं खुद स्टिकर हटा दूंगा, अगर नहीं होती तो भाई फ़िलहाल लगे रहने दूंगा इस स्टिकर को, लोग क्योंकि लोगों को पता चलना चाहिए कि आखिर इसमें दिक्कत क्या है। सो गाइस फाइनली मैं पहुंच चुका हूं घर पे अपने श्यामपुर ऋषिकेश में। और यहां पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी जो है हरिद्वार जो उनका ओला सेंटर है वहां से मैं स्कूटी को चलाकर अपने घर श्यामपुर तक लेके आया हूँ। और अभी आप देखो कि 20.4 किलोमीटर ये बिना रुके अभी आई है, यानी कि अभी मुझे ना आते टाइम कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं हुआ है। और गाइस बेसिकली इन्होंने किया ये कि यहाँ पर ना एक वायर डलती है अब वो वायर ना चेंज करते हैं। गाइज वो ना वायर मैं इसलिए आपको दिखा नहीं पाया बिकॉज उन्होंने मना किया था अंदर वीडियो बनाने के लिए, अलाउ नहीं किया था, तो जिस वजह से मैं आपको वायर नहीं दिखा पाया कि कौन सी यहाँ पर वायर डलती है। और गाइज वो ना एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसका मुझसे कोई भी चार्जेस नहीं लिया गया। फिलहाल तो गाइज यहाँ पर ना आते टाइम मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, और फ्यूचर में अगर आप मुझे कोई दिक्कत होती है तो मैं इस पर प्रॉपर ब्लॉग ज़रूर बनाऊंगा। अब यार दोस्तों देखो कि मेरा ना ओला कंपनी से भाई कोई दुश्मनी तो है नहीं, है ना, जो मैं बताऊंगा कि भाई ये प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम आ रही है। भाई जो मेरे साथ में हुआ ना, प्रॉब्लम आई है, वो मैंने आप सभी के साथ में शेयर किया है। बिकॉज यार जब इंसान अपनी बहुत मेहनत की कमाई से ना भाई कोई चीज खरीदता है ना और उसमें प्रॉब्लम आती है और प्लस उसमें सर्विस अच्छी नहीं मिलती है, तो भाई कस्टमर तो परेशान हो गई ना। तो जो मेरे साथ में बीता मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। अब बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, हमारे सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर्स हैं, जिनका ही कमेंट आएगा कि भाई मैं ओला स्कूटर यूज कर रहा हूं, मेरे साथ में आज तक की दिक्कत नहीं आई है। अब गाइस मैं आपको बता दूं कि भाई बहुत सारे स्कूटर ओला ने बेचे हैं। अब हो सकता है भाई कि कुछ कुछ स्कूटर में दिक्कत आ रही हो, बिकॉज अभी जो ये स्कूटर इशू का दिक्कत है ना भाई, वो बहुत सारे यूट्यूब पर मैंने वीडियो देखे थे स्कूटर इशू डाल के ओला करके, तो भाई बहुत सारे वीडियोस आए थे और कुछ लोगों का कमेंट भी आया था कि भाई मेरे साथ में भी सेम प्रॉब्लम हो रही है जो आपके साथ में हो रही है, है ना। तो अब आपका काम बनता है इस वीडियो को जितना हो सके ना आप प्लीज यार शेयर कर दो। और एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा, बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं जो हमसे बोलते हैं भाई कि आप कुछ काम धाम करते भी हो नहीं करते हो। तो मैं एक बार दोबारा बता देना चाहता हूं कि देखिए गाइस, ये हमारा बेसिकली स्टूडियो है जहां पर हम काम करते हैं और ये हमारे प्ले बटन्स हैं। अभी मैं आपको दिखा देता हूं, ये सबसे ऊपर वाला जो प्ले बटन है ये हमारा हमसफर टैग का, देखिए ये हमसफर टैग का है, दूसरा भी हमसफर टैग का है, और ये है भाई योगा वाले का, यानी कि जो मेरी वाइफ है उनका वो चैनल है योगा का, है ना। और बाकी हमारा एक नया चैनल बना है शॉपिंग वाले, और अगर आपने नहीं देखा तो आपको मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप चाहे तो देख लेना, है ना। बाकी जल्दी मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहेगा, मस्त रहेगा और स्वस्थ रहेगा। और गाइज वोट जरूर कीजिएगा। Thank you, bye bye.